Hello friends, welcome back to my channel Pratibha Bagiya. और आज मैं आ गई हूँ अपने गार्डन में और कुछ किचन वेस्ट ले करके, और किचन से कई तरह के वेस्ट निकलते हैं और इस समय तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना है, तो जब जब पानी की ज़रूरत होती है तो मैं दाल चावल का जो धुला हुआ पानी होता है वो इकट्ठा करके रखे रहती हूँ, तो उसको डालती रहती हूँ। फ़िलहाल अभी इस समय तो आ, मैंने देखिए जो भी किचन वेस्ट में ये जो छिलके वगैरह हैं इनको इकट्ठा करके रखा हुआ है। आजकल बहुत ज़्यादा किचन वेस्ट निकल जा रहे हैं, मटर के छिलके हों, गोभी के पत्ते हों, मूली के पत्ते हों, ये सारा कुछ। तो ऐसे कुछ जो भी लहसुन प्याज के जो छिलके वगैरह हैं उनको इकट्ठा करके मैं रख रही हूँ। और बराबर मैं अपने गार्डन में इन्हीं का यूज़ करती हूँ, अलग से खाद वगैरह नहीं यूज़ करती हूँ। और चूँकि सर्दियों का समय है तो चाय भी बहुत ज़्यादा बन रही है, तो इसकी जो पत्ती होती है चाय बनाने के बाद जो पत्ती निकलती है तो इसको भी मैं वेस्ट नहीं जाने देती हूँ, इसको मैं धुल के इकट्ठा करके रखती जाती हूँ और स्टोर करती जाती हूँ। और इस तरह से देखिए मैं इसी बोरी पे इसको फैला के रखती हूँ और इसको इसी बोरी पे फैला के छोड़ दूंगी और ये हवा के माध्यम से सूखता रहता है। और जो अगर धूप आ गई तो मैं धूप में भी इसको सुखा देती हूँ और हल्का सुखा करके इसको स्टोर करती हूँ। और जैसे जैसे पौधों में फ्लावरिंग प्लांट वगैरह में के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है ये। और जब जब ज़रूरत होती है तब मैं डालती हूँ। इतना देखिए मैंने करीब ये दो किलो के करीब ये पत्ती होगी और मैंने इसको सुखा के रखा है और बराबर यूज़ भी करती हूँ। तो जो ज़्यादा बचा रहता है तो उसको मैं स्टोर कर लेती हूँ और इसी से मेरे गार्डन में सब्जियाँ और फूल वगैरह बहुत ज़्यादा लग जाते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है। जो भी घर की ऑर्गेनिक सब्जियाँ आप उगा लें वो तो तो ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स तो सेहत के लिए अच्छी होती हैं और हमारे इन्वायरमेंट को भी इस तरह से जो वेस्ट निकलते हैं इन इनको इधर उधर फेंकने से गंदगी ही होगी। तो एक तरह से अपने इन्वायरमेंट को बचाने के लिए हम ये कर सकते हैं और अपना शौक़ भी पूरा करेंगे और ज़ीरो बजट गार्डनिंग कर सकते हैं। और इसको भी मैं स्टोर कर रही हूँ। फ़िलहाल अभी पॉट भरने हैं तो मैं उसमें डालूंगी। और देखिए इसमें डीकम्पोज भी होता रहता है, जो पत्तियां वगैरह निकलती हैं गार्डन से सारा कुछ मैं इसी में डाल देती हूँ। और गीला और सूखा वेस्ट सब कुछ एक साथ डालते जाएं तो बहुत अच्छी सी खाद भी बनेगी। और मैं तो खाद नहीं बनाती हूँ, पॉट वगैरह भरने के लिए यूज़ करती हूँ। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर होंगे तो जानते होंगे कि मैं किचन वेस्ट, गार्डन वेस्ट, हल्दी, राख, इन सबों का यूज़ कैसे करती हूँ, चाय पत्ती वगैरह का। और अगर नहीं है तो आप पुरानी वीडियोस में जाकर देखें और आगे आने वाली वीडियोस को देखते रहें, तो मैं दिखाऊंगी, आपको बताऊंगी कि इनका यूज़ मैं कैसे करती हूँ।
फ़िलहाल अभी जब मैं आई हूँ तो अपने गार्डन से कुछ सब्जियाँ भी हार्वेस्ट करूँगी और साथ साथ आपको गार्डन की अपडेट दूँगी कि कौन सी सब्जियाँ लग रही हैं, कौन से फूल खिल रहे हैं। इसमें देखिए ये बैगन जो है, ये एक साल से ज़्यादा पुराना हो चुका है ये बैगन का पौधा और इसको पहले मैंने बोरी में लगाया हुआ था और इससे बराबर हार्वेस्टिंग करती रहती हूँ। और देखिए मैंने बस बोरी को निकाल के और इसमें रख दिया है और साइड साइड से किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट वगैरह भर दी हूँ और उसी से ये पॉट भर गया है और इसको खाद भी देने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसी तरह से गार्डनिंग करती रहती हूँ। और ये देखिए ये जो सब्जियाँ हैं इतने से ही हो जा रही हैं और काफ़ी अच्छी सब्जियाँ लग जाती हैं और केमिकल फ्री सब्जियाँ मिल जाती हैं और हम प्रकृति से भी जुड़े रहते हैं। तो देखिए जो भी बैगन मिला, इस एक पौधे से मुझे इतना बैगन मिला है और यहाँ पे कुछ टमाटर भी पक रहे हैं। और ये टमाटर के पौधे को मैंने टमाटर के पल्प से ही इसकी पौध घर पर ही तैयार की थी। तो मैंने ये घर पर ही पौध तैयार करके ये टमाटर के पौधे लगाए हैं। और देखिए अब इसमें काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग भी हुई है और पकना भी शुरू हो गए हैं टमाटर। तो इसी पौधे से हमें काफ़ी सारा टमाटर, और ये मैं तीसरी बार हार्वेस्टिंग कर रही हूँ। इसमें से जैसे जैसे फ्रूट्स पकते जा रहे हैं मैं वैसे वैसे इनकी हार्वेस्टिंग करती जा रही हूँ और बहुत ज़्यादा लाल नहीं होने दे रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा लाल होने दूँगी तो ये जो फ्रूट्स हैं बंदरों की निगाह में आ जाते हैं। हरे जो हैं वो कम बंदर देख पाते हैं और फिलहाल इस समय बंदर बहुत ज़्यादा आ भी रहे हैं, टहल रहे हैं, तो कभी भी आ सकते हैं। तो देखिए मैंने एक पौधे से चार टमाटर तोड़े हैं और अभी आगे और भी गार्डन में आपको दिखाती रहूँगी। और यहाँ पे देखिए ये मैंने झोले और बोरी को मोड़ के कैसे प्याज, घर की ही प्याज से मैंने इसको उगाया है। जो प्याज स्प्राउट हो गई थी तो उतने को ही लगा दिया और इससे प्याज की पत्तियाँ मुझे बहुत अच्छे से मिल जाती हैं। और यहाँ पे देखिए पालक पालक भी काफ़ी अच्छी ग्रो हो रही है। और ये रहा मटर मटर मैंने दो कंटेनर में लगाया है। और हालांकि इससे रिक्वायरमेंट तो नहीं फुलफिल होगी, लेकिन हाँ ये एक्सपीरियंस लेने के लिए अच्छा है। और देखिए इसमें फ्लावरिंग भी होने लगी है। और यहाँ पे गाजर गाजर मैंने एक और पॉट में लगाई है, वो बिल्कुल हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है। तो पहले चलिए मैं उसको दिखा देती हूँ। हार्वेस्टिंग जब करूँगी तो ज़रूर शेयर करूँगी। यहाँ पे भी देखिए टमाटर लगे हुए हैं और जब पीले होने लगेंगे तभी मैं तोड़ूंगी। और फ़िलहाल अब देखिए इनमें लगे तो बहुत सारे हैं, अभी खूब पीले नहीं हो रहे हैं।
यहाँ पे देखिए पत्ता गोभी और ये मूली। मूली भी देखिए काफ़ी अच्छी लग गई है, खूब हार्वेस्टिंग के लिए भी बिल्कुल तैयार है, लेकिन अभी सर्दी बहुत ज़्यादा है और फ़िलहाल जैसे जैसे ज़रूरत होती है वैसे वैसे ही तोड़ती हूँ। ताज़ी ताज़ी सब्जियाँ तोड़ के खाने में का मज़ा ही कुछ और है। और यहाँ पे देखिए ये फूलों भरा मेरा गार्डन है और सब्जियाँ भी थोड़ी बहुत हो जाती हैं। और देखिए फूल ये करीब डेढ़ महीने से खिले हुए हैं और जो जो अब फूल सूख रहे हैं, देखिए इस तरह से फूल सूख जा रहे हैं। हालांकि इससे पहले ही इनको तोड़ देना चाहिए, लेकिन मुझे जैसे जैसे समय मिलता है देखिए मैं तोड़ के इकट्ठा भी कर रही हूँ। सारा कुछ ये, ये काट के निकाल दूँगी जो भी फूल सूख रहे हैं। और इनको कंपोस्टिंग बिन में चाहे डाल सकते हैं या फिर पॉट वगैरह भर रहे हैं तो उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं एज ए गार्डन वेस्ट। तो देखिए इस तरह से ये जाफरी वाला गेंदा है और इसमें से मैंने कुछ कलम से तैयार किए हैं, कुछ बीजों से तैयार हो गए हैं। और इस तरह से देखिए ये फ्रंट के साइड मैंने लगाया हुआ है और काफ़ी सुंदर लग रहा है गार्डन। और फूल तो और भी बहुत अच्छे खिले थे, मैंने बहुत सारे काट भी दिए हैं जो जैसे जैसे सूख रहे हैं। ये देखिए ये वाइट वाला गुलदाउदी है, लेकिन जैसे जैसे मैच्योर हो रहा है ये पर्पल कलर में हो गया है। और मैं बस अब इनकी कटिंग कर दूंगी ताकि ये दोबारा से फ्लावरिंग करें। और दोबारा से फ्लावरिंग ये करीब फरवरी में करेंगे और मार्च अप्रैल तक इनमें फूल लगे रहते हैं। और यहाँ पे देखिए ये देसी गुलाब है और कुछ इंग्लिश गुलाब हैं जिनमें देखिए बर्ड्स आ गई हैं। ये काफ़ी सुंदर मैरून कलर का इंग्लिश गुलाब है, जब खिलेगा तो ज़रूर दिखाऊंगी। और यहाँ पे कुछ पत्ता गोभी और ये पॉट है गाजर वाला। यहाँ पे देखिए इसमें गाजर काफ़ी मोटी मोटी सी लगी हुई है। तो अभी जब मैं हार्वेस्ट करूँगी तो ज़रूर दिखाऊंगी, अभी मैं हार्वेस्ट नहीं करूँगी गाजर। और देखिए काफ़ी अच्छी गाजर लगी हुई है। यहाँ पे भी मैंने टमाटर लगाए हैं, तो जो लग रहा है कि पक जाएंगे तो उनको मैं तोड़ ले रही हूँ। और यहाँ पे देखिए मैंने आलू लगाया हुआ है। आलू के पौधे देखिए अब सूख रहे हैं, तो इससे ये लग रहा है कि आलू मैच्योर हो रहे हैं, तो अब ये हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो रहे हैं। तो अब ये जैसे पौधा पूरा सूख जाएगा तब मैं इसको हार्वेस्ट करूँगी। और यहाँ पे देखिए ये ब्रोकली, ब्रोकली भी मैंने करीब पाँच पेड़ लगाया हुआ था, लेकिन चिड़िया छोटे-छोटे मुलायम पौधे होते हैं तो उनको चिड़िया वगैरह काट देती हैं। अभी भी इसकी पत्तियां देखिए काट काट के खा रही हैं यहाँ से। तो इसमें देखिए सभी में तीन पौधे बचे हैं, पांच में से तीन बचे हैं, तो तीनों में ब्रोकली आ गई है। और ब्रोकली एक ऐसी सब्जी है जो आप तीन से चार बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। जितनी हार्वेस्टिंग उतना ही फूल छोटा होता जाएगा। फर्स्ट हार्वेस्टिंग में काफ़ी बड़े फूल मिलते हैं आपको। और यहाँ पे भी देखिए टमाटर लगे हुए हैं।
और बैगन के और भी पौधे हैं। ये देखिए, ये गोल वाला बैगन है, ये पुराना है। इसमें से भी मैंने हार्वेस्टिंग काफ़ी की थी, इसकी प्रूनिंग कर दी है और इसमें एक ये फ्रूट देखिए लग रहा है। और यहाँ पे देखिए ये नया पौधा मैंने लगाया है। और यहाँ पे देखिए कुछ गोभी है, कुछ सलाद पत्ता है। और गोभी नवंबर में मैंने पंद्रह से सोलह पौधे लगाए हुए थे तो वो हार्वेस्ट कर ली हूँ। और ये सब अब ये जनवरी लास्ट तक इनमें मुझे फ्रूटिंग मिलेगी। और ये देखिए यहाँ पे भी कुछ टमाटर हैं जो तोड़ने के लिए ठीक हैं, क्योंकि ये पीला हो रहा है, अब ये पक जाएगा। तो ये मेरा Garden Routine है और जब भी मैं आती हूँ तो गार्डन वेस्ट और किचन वेस्ट वगैरह जो भी रहता है वो मैं ले के आती हूँ छत पे और जो कुछ भी सब्जियाँ मिल जाती हैं उनको मैं तोड़ लेती हूँ। देखिए इतना टमाटर मिला है और इतना बैगन, तो जो भी है ये तोड़ ली हूँ क्योंकि बंदर टहल रहे हैं, चाहे जब भी आ सकते हैं और इनको नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो उम्मीद है मेरी गार्डन अपडेट आपको अच्छी लगी होगी। मेरी बगिया कैसी लगती है कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.